तो रिसेंटली ISRO ने रिवील किया कि उनके साइंटिस्ट ने पहली बार दुनिया में Sodium Mapping की है चाँद की। पर इससे काफी सवाल उठते हैं यार, मतलब इतने सारे साल हो गए, इतने सारे मिशन ISRO के, नासा के, दूसरों के चाँद पे गए, अब तक हमने ये क्यों नहीं किया, इतना टाइम क्यों लगा ये Sodium Mapping करने के लिए? और दूसरी बात, कैसे किया, इसका इंजीनियरिंग कैसा है, इसका साइंस कैसा है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। एज यूजुअल आपको Sources के जो नंबर्स है वो लेफ्ट में दिखेंगे, मैं जो भी क्लेम्स करता हूँ, और फिर वो मैच कर सकते हो आप डिस्क्रिप्शन में और, और पढ़ सकते हो। और ये पेपर या जो मेनली ये वीडियो बेस्ड है इस पेपर के ऊपर, जो शाउट आउट टू ISRO, क्योंकि इन्होंने ये पेपर ओपन एक्सेस में रिलीज किया। तो चलिए जानते हैं। सो, सबसे पहले तो क्वेश्चन आएगा कि ये जो अपना Chandrayaan 2 का सैटेलाइट है वो 100 किलोमीटर ऑलमोस्ट ऊपर है, अब इतने ऊपर से आप सतह की Sodium कैसे डिटेक्ट करते हो? इसका आंसर है XRF, जो काफी कूल है। XRF का फुल फॉर्म है एक्सरे फ्लोरेसेंस। तो बेसिकली अगर आपके पास एक Sodium एटम है, उसके ऊपर आप एक्सरे फोटोन भेजते हो और वो इलेक्ट्रॉन नॉकआउट कर देता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन नॉकआउट हुआ, अभी आपका Sodium एटम हुआ अनस्टेबल। अभी उसके जहाँ से नॉकआउट है उस शेल के ऊपर का इलेक्ट्रॉन नीचे आएगा बैलेंस करने के लिए। अभी देखो ऊपर का शेल हायर एनर्जी है, ठीक है, और नीचे का लोअर। अभी ऊपर के एटम को नीचे आना है तो उसे एनर्जी लेवल मैच करना होगा, मतलब एक्सेस एनर्जी रिलीज करनी होगी किसी फॉर्म में, और वो रिलीज करता है एक एक्सरे में। तो जब एक एक्सरे आके हिट करता है, इलेक्ट्रॉन उड़ाता है, ऊपर का नीचे आता है, वो एक एक्सरे रिलीज करता है। अभी फैसिनेटिंग चीज ये है कि ये जो एक्सरे रिलीज हुआ है ये यूनिक है हर एटम से, मतलब Sodium वाला एक स्पेसिफिक रिलीज करेगा एक्सरे, मैग्नीशियम शायद दूसरा करेगा, क्रोमियम कोई और करेगा। इसका मतलब है कि ये फिंगरप्रिंट जैसा है। पर क्या मेजर करते हैं हम? हम मेजर करते हैं इस एक्सरे की एनर्जी किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स में, पर हम उसमें ज्यादा घुसेंगे नहीं। तो अगर हम किसी चीज के ऊपर एक्सरे फायर करें और आते रिटर्न जो एनर्जी आ रही है वो मेजर करें, तो हम एग्जैक्टली बोल सकते हैं कि वो कौन सा एटम ने रिलीज किया है। इसे ही कहते हैं XRF। और ये टेक्निक इनफैक्ट काफी खूबसूरत है क्योंकि ये पेंटिंग्स वगैरह में इस्तेमाल होती है। तो क्या करते हैं, पेंटिंग्स पे बहुत सारा एक्सरे फायर करते हैं एंड then वो मेजर करते हैं कौन से एनर्जी लेवल्स वापस आ रहे हैं। उससे हमें पता लग सकता है कि ये बंदे ने जो ओल्ड या बंदी ने जो ओल्ड पेंटिंग्स बनाई थी वो मतलब कौन से मटेरियल्स इस्तेमाल किए थे, किससे शायद पेंट बना होगा वगैरह वगैरह। अभी ऑब्वियसली हर आइटम को नहीं अप्लाई होती, कुछ आइटम्स के साथ ही अप्लाई होती है, बट काफी कूल है। मैंने एक और एग्जाम्पल पेपर पढ़ा था जिसमें उन्होंने चीज के साथ, चीज खाने का जो चीज है उसके ऊपर XRF use करना प्रपोज किया है, क्योंकि देखो कुछ इनफेक्ट मोस्ट चीजों में, मोस्ट चीज में सॉल्ट होता है, यानी नमक होता है। नमक क्या होता है? NaCl, Sodium chloride. तो उस केस में क्या कर सकते हो आप, क्लोराइड एटम्स काउंट कर सकते हो और आपको पता लग सकता है कितना Sodium है। पर कुछ चीज में Sodium नहीं होता है, यानी सॉल्ट नहीं होता है सॉरी, और Sodium फ्री एटम्स हो सकते हैं, तो उन्हें डिटेक्ट करने अगर कितने Sodium एटम, Sodium एटम्स है तो वो XRF का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज, XRF काफी कूल है। पर यार मुझे पता है आप में से काफी लोग अभी सोच रहे हो कि मतलब चाँद पे कहाँ से एक्सरे, अब Chandrayaan 2 इतना सा है, अब क्या बड़ा एक्सरे सोर्स डालोगे उसके ऊपर और कितना एनर्जी लगेगा, कितना पावर लगेगा, अब कैसे चाँद पे? वेल, चाँद के केस में हमारे पास एक नेचुरल एक्सरे सोर्स है और वो है अपने सूरज भाई। सूरज ये एक एक्सरे मशीन है, फ्री वाला, बहुत सारे एक्सरे रिलीज करता है और इस Out of scale totally out of scale animation में हम देखेंगे, अगर हम ऑरेंज को एक्सरेज ले और नियॉन को एक्सआरएफ का जो रिस्पॉन्स है तो आप देख सकते हो जैसे Chandrayaan 2 घूम रहा है और सन जो है वो बॉम्बार्ड करते जा रहा है एक्सरेज, हम Chandrayaan 2 से डिटेक्ट कर पाएंगे कि कहाँ हमें मिल रहा है ये एलिमेंट या जो एक्सरे Sodium का। अभी अभी हियर्स द थिंग, Sodium का मतलब क्या? देखो हर एक में जैसे मैंने बोला फिंगरप्रिंट होता है एनर्जी लेवल, Sodium का है 1.5 इश 4 इश जो भी है, वैसे ही मैग्नीशियम का 1.6 के आसपास, क्रोमियम का आगे, टाइटेनियम का दूसरा, पोटेशियम का दूसरा। पर ये हम किसके साथ मेजर करेंगे? कुछ तो होगा इंस्ट्रूमेंट जो Chandrayaan 2 के ऊपर है, करेक्ट। इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है क्लास, जो है Chandrayaan 2 large area soft x-ray spectrometer. ये ISRO वाले मस्त नाम देते हैं हमेशा इंस्ट्रूमेंट्स को। ये एक एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर है। स्पेक्ट्रोमीटर मतलब यही स्पेक्ट्रम मेजर करना, जैसे मैंने प्रीवियसली बोला एनर्जी वगैरह। अब ये आपको जो दिख रहे हैं बॉक्सेस वो एससीडीज है, यानी स्वेप्ट चार्ज डिवाइसेस। अब मेरे को इसके ज्यादा डीप डाइव करने नहीं मिला क्योंकि मुझे नहीं समझा इसमें से, but I hope I am sure कोई ना कोई एक्सप्लेन करेगा कमेंट में। ये जो राइट के डोर के ऊपर आपको ब्लैक कलर दिख रही है वो फोम वगैरह नहीं है, वो आयन 55 रेडियो एक्टिव सोर्सेज है जो जिसका फिक्स्ड रेडिएशन है और हम मतलब कैलिब्रेट कर सकते हैं क्लास को ना, क्योंकि इसका वैल्यू बताया राइट कितना रेडियो एक्टिव सोर्स है इसमें हमें। तो ये जो है रेडियो एक्टिव सोर्सेज है वो कैलिब्रेशन को इस्तेमाल होते हैं Chandrayaan 2 के क्लास इंस्ट्रूमेंट के लिए। बट यार सन के एक्सरेज कांस्टेंट नहीं होते ना, सन के मोड स्विंग्स होते हैं इस केस में, जिसे कहते हैं, कहा जाता है सोलर फ्लेयर्स। ये मैंने एक प्रीवियसली वीडियो बनाया था how Indian scientist predicted a solar flare before the world करके, जिसमें आईसर कोलकाता के जो सेसी ग्रुप के साइंटिस्ट है उन्होंने एक एल्गोरिथम बनाया जो प्रिडिक्ट कर सकता है सोलर फ्लेयर कितना कब आएगा वगैरह। उसमें मैंने काफी सारे सन के कॉन्सेप्ट्स वगैरह एक्सप्लेन किया, आप देख सकते हो। उसमें मैंने बताया था कि सोलर फ्लेयर्स जो है उसके अलग अलग एनर्जी लेवल्स होते हैं, यानी ए बी सी एम और एक्स। ए और बी आते रहते हैं, बॉम्बार्ड होते रहते हैं, ये मतलब कांस्टेंट फेज है ऑलमोस्ट। पर उससे ज्यादा कभी कभी हो सकता है जैसे सी या उससे भी ज्यादा एम और एकदम ज्यादा एक्स लेवल का सोलर फ्लेयर जो बहुत चांद के लिए छोड़ो धरती पे भी प्रॉब्लम कर सकते हैं हमारे सैटेलाइट्स को वगैरह वगैरह। तो ISRO ने नोटिस किया या ISRO के साइंटिस्ट ने नोटिस किया कि जब भी सोलर फ्लेयर आता है, सिंस वो बॉम्बार्ड कर रहा है एक्सरेज के साथ, और भी ज्यादा एक्सआरएफ रिलीज होता है और हम ज्यादा डिटेक्शन करते हैं Sodium का वगैरह। तो उन्होंने उनकी रिसर्च में इसके लिए भी अकाउंट करना पड़ा क्योंकि वो फॉल्स हो जाएगा ना वरना। तो आप देख सकते हो ये ग्राफ, इसमें जो ग्रीन लाइन है वो एक सी क्लास फ्लेयर के साथ हुआ और ब्लू जो है जो हायर एनर्जी फ्लेयर्स है एक्स क्लास के साथ, उसके साथ ज्यादा डिटेक्शन हुआ। बट रुको, Chandrayaan 2 को कैसे पता सोलर फ्लेयर कब आ रहा है? वेल, उसके ऊपर एक और इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है XSM यानी एक्सरे सोलर मॉनिटर। उसका उसका काम यही है, वो सोलर फ्लेयर्स मॉनिटर करता है Chandrayaan 2 के ऊपर। और आप इनफैक्ट एक उन्होंने प्रॉपर वेबसाइट बनाया डेडिकेटेड पीआरएल ने, जिसके ऊपर आप एक से दो दिन का डिले का डेटा देख सकते हो XSM के वैल्यूज क्या थे करके। राइट में एम क्लास वगैरह सब मार्क्ड है, तो आपको पता लग सकता है देखिए कि सूरज ने कोई मस्ती की थी कि नहीं। वो वीडियो देखो, मैं आप जब मेंशन किया था आपको सब समझेगा, अभी छोड़ो ये सब। उसके बाद उनके पेपर में उन्होंने ये मैप पब्लिश किया। अब ये मैं मैप को वापस ये करता हूँ। ये मैप एक प्रोजेक्शन है, राइट? स्फीयर को फ्लैट बना, हम इसे उल्टा भी कर सकते हैं ब्लेंडर में, ऑब्वियसली परफेक्ट नहीं बट करते हैं। इसमें आप देख सकते हो Sodium का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बढ़ रहा है जैसे वो पोल्स के पास जाता है और इक्वेटर के पास कम है। अब ये सब ऐसा क्यों उस मून के फॉर्मेशन के साथ वगैरह वो सब रिलेटेड है। देखो ऐसा नहीं है कि चांद पे Sodium नहीं है, है या नहीं, ये हमें नहीं पता था। ये पता था, अपोलो के मिशंस गए, रशिया के गए, चाइना का एक सैंपल रिटर्न गया, ये सब पता था हमें, पर कितना कहाँ है ये नहीं पता था। और ये पहली बार है Chandrayaan 2 के साथ कि हम जानेंगे कि कितना Sodium, क्या वेट परसेंटेज, कितने एरिया में कहाँ कितना पॉसिबल है मिलने के लिए। इसलिए ये बहुत बड़ी चीज है। Sodium पेन क्यों है, मैंने ये क्वेश्चन डाला था वीडियो के इंट्रो में, ये पेन इतना क्यों है डिटेक्ट करना है। अगर आप ये ग्राफ देखो तो Sodium का जो एनर्जी लेवल है वो वन और टू के बीच के आसपास आता है। इसका प्रॉब्लम क्या होता है, ये बहुत लो एनर्जी है। इसका मतलब ये है कि आपका जो इंस्ट्रूमेंट है क्लास इस केस में बहुत सेंसिटिव होना चाहिए इतने लोअर एनर्जी चीजें डिटेक्ट करने के लिए। प्लस आपका सिस्टम नॉइज जो है वो भी कम होना चाहिए। उनको कैलिब्रेशन करने के लिए उन्होंने सन के या चांद के जो है दूसरे साइड पे किया, जहां पे जहां से सन दिखता नहीं है, पर भी आप देख सकते हो इतना सारा नॉइज था। तो इस सब नॉइज से उबर के आपको डिटेक्ट करना है। और ऑफकोर्स और भी ज्यादा साइंटिफिक और इंजीनियरिंग चैलेंजेस होंगे जिसका जिसका जस्टिफिकेशन मैं नहीं दे सकता, वो रिसर्चर्स ही दे सकते हैं। इससे पहले कोई ये किया क्या? इससे पहले अपना ही Chandrayaan 1 ने ये ट्राई किया था, पर देखो उसने छोटा सा उसका उसका जो इंस्ट्रूमेंट था सी वन एक्सेस यानी Chandrayaan 1 एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर, उसका एरिया छोटा था first thing. Secondly Chandrayaan 1 का लाइफ बहुत कम था, वो कुछ ही महीने जिया और देन उसके साथ प्रॉब्लम्स आए एंड then it died. तो उसके वजह से पूरा मैपिंग नहीं हुआ, या शायद वो कर लेता, नॉट श्योर, पर बहुत टाइम लगता उसे करने, एरिया छोटा होने की वजह से। और उससे पहले भी दूसरे वाले भी गए हैं एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर्स के पास के साथ, पर Sodium की सेंसिटिविटी नहीं थी उनके पास। और अर्थ से कुछ ऑब्जर्वेशंस हुए जहाँ पे वो एटमॉस्फेयर वगैरह ट्राई करते हैं मेजर करने, और वो Sodium ग्लो वगैरह वो सब। पर हाँ, ये पहली बार है कि हमने ऐसा कुछ किया पूरे धरती ने। और यही टेक्निक यूज करके चंद्रयान ने क्रोमियम भी डिस्कवर किया था। आपको याद होगा Chandrayaan 2 का वो क्रोमियम वाला न्यूज आया था। तो ये बहुत बड़ी डील है क्योंकि हमने अपना वर्ल्ड क्लास इंस्ट्रूमेंट एक वर्ल्ड क्लास सैटेलाइट के ऊपर डाल के वर्ल्ड क्लास रिसर्च किया। तो ये सब डॉक्टर श्यामा नरेंद्रनाथ और उनकी टीम का काम था ISRO के साइड पे। उनको थैंक यू भी, उन्होंने काफी सारे क्वेश्चंस आंसर किए, मैं कंफ्यूज था, और उनको कांग्रेस। और हाँ, एंड करना चाहूंगा ये क्या कि अगर आपको ऐसे वीडियोस पसंद है और आप फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हो चैनल को और आप केपेबल हो, बच्चे हो तो ये अवॉइड ही करो, बंद कर दो वीडियो, तो जरूर मेंबरशिप ज्वाइन बटन दबा के कर सकते हो आप ज्वाइन, पहले सब्सक्राइब करना होगा। एंड वहाँ पे आपको एक्सक्लूसिव एक्सेस मिलेगा डिस्कॉर्ड का, आपको हर मंथ वॉलपेपर्स मिलेंगे, हम मंथली कॉल्स भी करते हैं। अगर आपको उससे सस्ता चाहिए तो Buy Me a Coffee पे UPI इस्तेमाल कर लो, पर साल का लेना वहाँ सस्ता पड़ेगा आपको, वहाँ कट छोटा है। तो हाँ, ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to all members including Manoharan, Kartikeya Deval, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Chaitanya Vutla, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Akash Patil, Navit Nambiar, Tanmay Deshpande, Nishan Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, Hydrating, Krupal Patel, Nishan Prajapati, Shaunak Perni, Rajat Deshpande और जयदीप कंडारी। Thank you.